सिर्फ चार बूंद इस तेल की नाभि में डालते ही पचास साल से भी ज़्यादा पुराना दर्द आपका शरीर से बाहर खींच के निकाल देगा। आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी रेमेडी के बारे में बताने वाली हूँ जो सदियों पुरानी है और बहुत टाइम से लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर आप काफ़ी सारी दवाइयाँ, मेडिसिन और बहुत कुछ करके देख चुके हैं लेकिन फिर भी आपके घुटनों का दर्द जाने का नाम नहीं ले रहा है, तो एक बार नाभि के ऊपर ये चार बूंद तेल डालकर देखिए, आपके शरीर और आपके घुटनों से दर्द हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। आज इस वीडियो में आपको मैं एक ऐसी ही रेमेडी के बारे में बताऊंगी। तो चलिए फिर देखते हैं कि इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है और वो कौन से तेल हैं जिसकी सिर्फ चार बूंदें डालते ही जादू की तरह आपके घुटनों और शरीर से सारा दर्द बिल्कुल छू मंतर हो जाता है। लेकिन दोस्तों, इसके लिए आपको कौन से ऐसे तेल लेने हैं जो आपके नाभि में डालते ही आपके पचास साल पुराने दर्द को भी गायब कर सकते हैं। इसके लिए आपको लेना है यहाँ पर एक चम्मच के करीब नीम का तेल। नीम का तेल दोस्तों घुटनों और शरीर के दर्द के लिए एक वरदान से कम नहीं है। यहाँ पर इसके बाद आपको लेना है नारियल का तेल। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और नारियल और नीम के तेल को जब आप एक साथ मिलाते हैं तो एक ऐसा सॉल्यूशन बनकर तैयार होता है जो कि आपके सालों पुराने दर्द को भी खींच कर बाहर निकाल देता है। लेकिन इसे तैयार करना और इसे इस्तेमाल करने का तरीका बहुत अलग है। आप यहाँ पे इसके बाद लेंगे सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। ये तीनों ही तेल आपको एक साथ लेने हैं। नारियल तेल अक्सर सर्दियों में थोड़ा सा जम जाता है, तो इसके लिए आप नारियल तेल को थोड़ा सा गर्म कर लीजिएगा ताकि ये जमे ना। अब यहाँ पर दोस्तों इन तीनों तेलों को आपको अच्छी तरीके से मिला लेना है। यहाँ पर सिर्फ ये तीन तेल आपको लेने हैं, इसके अलावा आपको किसी और तेल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये तीन तेल ही काफ़ी हैं आपके सालों पुराने दर्द को ख़त्म करने के लिए। अब इसके बाद आपको जो चौथा इंग्रेडिएंट लेना है वो है यहाँ पे लौंग। इस तरीके से जो लौंग होती है ना, आपको ये वाली लौंग इस्तेमाल नहीं करनी है, जिनके ऊपर फूल होता है ना ये वाली, इसी तरीके की लौंग आपको लेनी है। तो यहाँ पर ऐसे फूल वाली लौंग आप चार से पाँच करीब ले लीजिए और इस तेल के अंदर डाल दीजिए। ये सारी चीज़ें मिलके आपके शरीर और घुटनों से हर तरीके के दर्द को ख़त्म करने का काम करती हैं। और ये तेल इतना ज़्यादा असरदार है दोस्तों कि ये आपके शरीर और घुटनों से, चाहे आप गठिया बाय से परेशान हैं या फिर अर्थराइटिस से परेशान हैं या फिर आपके घुटनों में से कट कट की आवाज़ आती है या फिर सर्दियों के दिनों में आपके घुटनों का दर्द काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, हर तरीके की परेशानी में ये तेल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसे आपको ज़्यादा मात्रा में भी नहीं बनाना है, सिर्फ आपको चार बूंद इसके इस्तेमाल करनी है। चार बूंद ही इसका इतना बढ़िया कमाल कर देती हैं कि आपका शरीर का और घुटनों का दर्द पूरी तरीके से गायब हो जाता है। गैस के ऊपर इस तेल को बस आपको थोड़ा गर्म करना है। जैसे ही गर्म होने लगे तेल और लौंग इस तरीके से जलने लगे तो आपको गैस को बंद कर देना है और तब तक आपको इसे ऐसे ही रहने देना है जब तक कि तेल गुनगुना ना हो जाए। तेल को पूरी तरीके से ठंडा करने की गलती बिल्कुल मत करिएगा, आप इसे हल्का सा गुनगुना करके ही इस्तेमाल करिएगा।
अब इसके बाद दोस्तों, जिन लोगों के घुटनों में दर्द बहुत ज़्यादा होता है, काफ़ी सारी मालिश कर चुके हैं घुटनों की, लेकिन कोई भी फ़ायदा नहीं होता, दवाइयाँ खाकर देख चुके हैं लेकिन कोई भी बेनिफिट उनको नहीं मिला है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, जो ये हमारी नाभि होती है ना, ये हमारे शरीर का एक पावर हाउस होता है, जिससे कि जुड़ी हुई हमारी नसें हमारे पूरे शरीर के अंदर जाती हैं। और यहीं पर आपको इस्तेमाल करना है इस तेल का। ये तेल आपको ज़्यादा मात्रा में लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा तेल आपको लेना है, सिर्फ चार बूंद, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना। नाप तोल के चार बूंद आपको नाभि के अंदर इस तरीके से डाल देना है। यहाँ पर देखिए, जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ ना, बिल्कुल इस तरीके से। बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि तेल ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, गर्म यानी गुनगुना होना चाहिए। अब यहाँ पर इस तरीके से आपको नाभि के अंदर ये सारा तेल चार बूंद के करीब डाल देना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, अब आपको ना यहाँ पर दो मिनट के लिए इंतज़ार करना है। यहाँ पर तेल ऐसे नाभि में डालने के बाद आपको दो मिनट तक कम से कम ऐसे ही इसके अंदर, नाभि के अंदर ऐसे ही रहने देना है, ठीक है। अब यहाँ पर जब दो मिनट करीब हो जाते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, हल्के हल्के हाथों से आपको अपने पेट के आसपास यानी नाभि के आसपास ऐसे मसाज करनी है, जिससे कि जो तेल है वो नसों की तरफ जाता है और नसों के ज़रिए वो हमारे घुटनों तक पोषण पहुंचाता है और जिन लोगों को घुटनों में दर्द की समस्या है वो पूरी तरीके से ख़त्म होती जाती है। ये बहुत ही आयुर्वेदिक और असरदार तरीका है जिसका इस्तेमाल करना हम आज के टाइम पर बिल्कुल भूल चुके हैं। लेकिन आपको इस तरीके से इस्तेमाल करने के बाद आपके घुटनों में इतना ज़्यादा आराम लगेगा ना, जो आपको आज से पहले कभी दवाइयाँ खाने के बाद भी नहीं लगा होगा। साथ ही दोस्तों, इसी तेल का इस्तेमाल करके आप अपने घुटनों की भी मसाज कर सकते हैं। इसी तेल का जब आप अपने घुटनों पर मसाज करते हैं ना, तो दो गुना तेज़ी से आपके घुटनों का दर्द पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है। और सिर्फ ये घुटनों के दर्द के लिए ही नहीं, बल्कि नाभि में जब आप इस तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर के हिस्से से जुड़ा हर तरीके का दर्द पूरी तरीके से खींचकर बाहर निकाल देता है। मतलब ये तेल एक रामबाण की तरह काम करता है, एक औषधि की तरह काम करता है। तो आज से ही इस तेल को आप अपने शरीर, नाभि और घुटनों पर इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए और अपने घुटनों के और शरीर के हर हिस्से के दर्द को पूरी तरीके से ख़त्म कर दीजिए। तो दोस्तों, आज की रेमेडी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर से करिएगा। यहाँ पर दोस्तों, आज मैं अपनी वीडियो का एंड आज यहीं पर कर रही हूँ। हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही नई नई तरीके की रेमेडीज़ और औषधीय वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। जल्दी मिलूंगी फिर नई वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।